नमस्ते dear students, welcome to all. स्वागत है आप सभी का सेशन 112 में। आज का जो हमारा सेशन है वो है STATUS OF LEOPARDS IN INDIA 2018, रिलेटेड है biodiversity reports and animal conservation से। तो देखते हैं लियोपर्ड्स का क्या स्टेटस है 2018 में। एग्जाम के हिसाब से भी इम्पोर्टेंट है और साथ ही साथ नेचर और एनवायरनमेंट से भी रिलेटेड है, तो उस लिहाज से भी इम्पोर्टेंट हो जाता है थोड़ा समझना कि क्या स्टेटस है लियोपर्ड्स के। टाइगर पे तो हम एक बार आपसे पहले भी बातचीत कर चुके हैं जब नेशनल टाइगर डे हमने सेलिब्रेट करवाया था। तो कब मनाया जाता है नेशनल टाइगर डे, आप कमेंट थ्रेड में डेट बताइए। When did we celebrate national tiger day in India? सबसे पहले MOEFCC ने ये जो रिपोर्ट है लियोपर्ड से रिलेटेड 2018 की, इसको भी हाल ही में जारी किया है, right, ministry of environment and forest and climate change. तो लियोपर्ड जैसे कि हम जानते हैं, इसको नाम जो है साइंटिफिक नेम है पैंथेरा पार्डस फुस्का। ये एक इंडियन सब स्पीसीज है और जो ज़्यादातर forested habitats except arid deserts and above all timber line in Himalayas, इनको छोड़कर बाकी जितने भी फॉरेस्टेड हैबिटेट्स हैं उनमें ये पाए जाते हैं। लियोपर्ड्स जो हैं भारत में बेसिकली क्या होता है, भारत में चार कैट्स पाए जाते हैं, लियोपर्ड उन चार कैट्स में से एक है। तो बची तीन कौन सी है, एक है लॉयन, एक है टाइगर, एक है स्नो लेपर्ड। लॉयन का अगर आप आईयूसीएन स्टेटस देखें तो वो एंडेंजर्ड है, टाइगर भी एंडेंजर्ड है, जबकि स्नो लेपर्ड जो है वो वल्नरेबल आईयूसीएन कैटेगरी में आते हैं। आईयूसीएन पे अपडेट्स मैं आपको दे चुका हूँ, वो वीडियो एक बार रेफर कर लीजिएगा, उसमें हमने सभी कैटेगरीज को ध्यान से देख लिया था जो रेड लिस्ट की कैटेगरीज में होती हैं। अब ये जो लेटेस्ट रिपोर्ट जो लॉन्च की है MOEFCC ने, इसमें इन्होंने बताया है कि अभी हाल फिलहाल 12,852 लेपर्ड्स हैं। अब ये आंकड़े पे कैसे आते हैं, तो कुछ टेक्निक्स है जिसके वजह से ये इस आंकड़े पर आते हैं, वो टेक्निक हम आगे देखेंगे। और उन्होंने साथ ही साथ बताया है अपने इस रिपोर्ट में कि 2014 के कंपैरिजन में 2018 में 60% का इंक्रीज इनकी पॉपुलेशन में देखा गया, which is a good sign, बहुत अच्छी बात है। मध्य प्रदेश में हाईएस्ट इनकी पॉपुलेशन देखी गई 3421, आंकड़े को थोड़ा सा याद रखिएगा। कर्नाटक में 1783 और महाराष्ट्र में 1690। तो टॉप थ्री जो स्टेट्स हैं वो यही हैं, मध्य प्रदेश, कर्नाटका एंड महाराष्ट्र। इनका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो स्नो लेपर्ड जैसा ही है, यानी वल्नरेबल है, शेड्यूल 1 में आते हैं of wild life protection act 1971 और अपेंडिक्स 1 में आते हैं ऑफ साइट्स। साइट्स की जो लिस्ट है उसकी अपेंडिक्स 1 में इनको काउंट किया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो है आप इनसे ध्यान रखिएगा लेपर्ड को लेकर।
अब आगे जो इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है, साथ ही साथ क्या वजह है कि इनकी एग्जिस्टेंस पे एक थ्रेट बना हुआ है, तो एक वजह पोचिंग बताई गई रिपोर्ट के अनुसार, लॉस ऑफ हैबिटेट एक बताया गया, ह्यूमन कंफ्लिक्ट कन्फ्लिक्ट एक बताया गया, और सबसे ज़्यादा जो इनको खाने के लिए जो चीज़ें चाहिए, नेचुरल प्रे प्रे जो है इनके, उनका डिप्लीशन होता जा रहा है। तो ये चार रीजन बताई गई हैं इनके एग्जिस्टेंस पे एक थ्रेट जिन्होंने सवाल खड़े कर दिए हैं। राजस्थान, स्टैटिक जीके के हिसाब से याद रखेगा कि राजस्थान पहला राज्य था जिसने प्रोजेक्ट लेपर्ड स्टार्ट किया था, ताकि ये जो ह्यूमन और लेपर्ड का जो कन्फ्लिक्ट है, आए दिन खेतों में तेंदू वगैरह घुस आते हैं, तो ये जो ह्यूमन लेपर्ड का जो कन्फ्लिक्ट है उसको कम किया जाए, उससे दूर किया जाए और एक जो लेपर्ड की पॉपुलेशन है उसको कंजर्व की जाए, राइट, क्योंकि किसी भी स्पीसीज को कोई हानि नहीं पहुंचनी चाहिए। इसी वजह से ये सारे आईयूसीएन और ये सब चीज़ें बनाई गई हैं, राइट। लेपर्ड्स जो है, अब इनको जो आंकड़ा था, क्या आंकड़ा था, बारह हज़ार आठ सौ बावन का आंकड़ा था। तो बारह हज़ार आठ सौ बावन के आंकड़े पे ये आए कैसे हैं, तो ये इसके लिए कुछ टेक्निक्स होती हैं, जैसे कैमरा ट्रैप्स, सैटेलाइट इमेजिंग भी होती है, और wild life institute of India और नेशनल टाइगर कंजर्वेशन जैसी अथॉरिटी एनटीसीए कुछ फील्ड वर्क करती है जिनके जरिए डेटा इकट्ठा किया जाता है। तो ये करते कैसे हैं, तो आइए इस चार्ट को समझते हैं। All India tiger estimation process 2018, तीन फेज हैं इनके, phase one, phase two, phase three. बहुत ही बढ़िया कमाल का डायग्राम है ये। फेज वन में क्या है, determining occupancy and relative abundance, उसके बाद एक साइंस सर्वे होता है, carnivore, prey, vegetation, human disturbance, और मतलब सर्वे में इन पांच पैरामीटर्स पे काम किया जाता है। फिर एक सॉफ्टवेयर है एम स्ट्राइप्स, उसके जरिए ऑक्यूपेंसी मॉडलिंग होती है, उसके बाद फिर एस्टिमेशन होता है, और उसके बाद फिर एक कुछ अनरेगुलेट्स और कोप्रेडेटर जैसी कुछ और रिलेटिव चीज़ें, एक्स्ट्रा फैक्टर्स वो कंक्लूड की जाती हैं। उसके बाद फिर मैप्स आता है ऑक्यूपेंसी मॉडलिंग के जरिए, और जो एस्टिमेशन है उनके जरिए फिर डेंसिटी तय की जाती है। ये हो गया फेज़ वन का मोटा मोटी काम, जिसमें एम स्ट्राइप्स का सॉफ्टवेयर यूज़ किया जाता है। फेज़ टू में क्या होगा, फेज़ टू में जो को वेराइटीज़ है, रिमोटली सेंस लैंडस्केप हो या चाहे एंथ्रोपोजेनिक हो, तो उसके ज़रिए कुछ वेराइटीज़ डेटा फैक्ट्स मतलब जनरेट किए जाते हैं। Then come phase three. Phase three में आपका कैमरा टैपिंग हो गया, कैटरेक्ट प्रोसेसिंग हो गई, एक्सट्रैक्ट कंपेयर हो गया और डीएनए प्रोफाइलिंग हो गई। इस तरीके से मॉडल्स तैयार किए जाते हैं। तो दो तरीके के मॉडल्स है, SECR models, max entropy model, याद मत रखिएगा, कोई ज़रूरी नहीं है, बहुत डिटेलिंग है ये। और उसके बाद फिर टाइगर की पॉपुलेशन को एस्टिमेट किया जाता है लैंडस्केप वाइज, और इसी तरीके से फिर लेपर्ड की पॉपुलेशन को भी एस्टिमेट किया जाता है। तो ये है, मतलब इसको कुछ भी ज़रूरत नहीं है, एग्जाम में कुछ नहीं आता, लेकिन जिनको थोड़ी डीप नॉलेज चाहिए थी उसके हिसाब से मैंने इसको बता दिया है। जैसे आप यहाँ भी देख सकते हैं, यहाँ पे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कुछ कैमरा ट्रैप इमेजेस जो है वो कलेक्ट करते हैं, उसके बाद उसकी आर्काइविंग होती है, फिर उसके बाद उसकी जियो टैगिंग होती है, फिर उसके बाद सेग्रीगेशन होते हैं सारे ट्रैप इमेजेस के, और फिर टाइगर सेल यानी वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट के तहत जो आते हैं उसके तहत इसको सारे को प्रोसेस करके फिर एक आंकड़ा निकाला जाता है। तो इस तरीके से ये लोग इस आंकड़े पे आए हैं कि बारह हज़ार आठ सौ बावन है, या मध्य प्रदेश में हाईएस्ट है चौंतीस सौ इक्कीस।
कर्नाटका में सत्रह सौ तिरासी। तो ये इसके ज़रिए हैं। कई जो इसके क्रिटिक्स हैं उनका ये भी कहना है कि ये आंकड़े गलत होते हैं, ये मनगढ़ंत होते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं होता है, तो क्रिटिक्स का कहना है। अब रीजन वाइज डिस्ट्रीब्यूशन थोड़ा लेपर्ड का अगर हम देखें तो सेंट्रल एरिया और ईस्टर्न घाट, तो जो ईस्टर्न घाट्स हैं आपके और जो मध्य भारत है, मध्य प्रदेश वाले जो इलाके हैं, उनमें मैक्सिमम नंबर ऑफ लेपर्ड्स हैं आठ हज़ार इक्यावन। वेस्टर्न घाट्स में आपके तैंतीस सौ सतासी हैं, शिवालिक और गैंजेटिक के मैदानों में, गंगा के मैदानों में बारह सौ तिरपन है, और नॉर्थ ईस्ट के हिल्स में अगर आप जाएंगे तो वहाँ सबसे मिनिमम है। तो हाईएस्ट और लोवेस्ट आप याद रखिएगा कि हाईएस्ट जो है वो सेंट्रल इंडिया और ईस्टर्न घाट्स में, जबकि लोवेस्ट जो है वो नॉर्थ ईस्ट हिल्स में है। और कितने हैं तो एक सौ इकतालीस है। ये चार्ट तो हमने देख ही लिया। अब बात करते हैं वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट और एनटीसीए पे, क्योंकि इन दो अथॉरिटीज़ का नाम सामने आया है तो इसको समझ भी लेते हैं। हल्के सी थोड़ी सी टाइम, थोड़ा सा टाइम लगेगा, बस छोटी सी बात है कि वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट ऑफ जो इंडिया है एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है, किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, M O E F C C के अंदर आता है। कब स्टैब्लिश हुआ था तो उन्नीस सौ बयासी में हुआ था। हेडक्वार्टर कहाँ है तो देहरादून उत्तराखंड में है। क्या करता है, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स, एकेडमिक कोर्सेज और एडवाइजरी, किस चीज़ में रिसर्च करनी हो या चाहे वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट करनी हो, तो इसके लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ये ऑफर करते हैं। एनटीसीए क्या है, एनटीसीए एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, किसके अंडर आती है, M O E F C C के अंडर आती है। कब स्टैब्लिश हुई, दो हज़ार पाँच के तहत स्टैब्लिश हुई। किसने रिकमेंड किया, तो टाइगर टास्क फोर्स टी टी एफ ने इसको रिकमेंड किया। और इसके जो प्रोविजंस है वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट नाइनटीन सेवेंटी टू के तहत आते हैं। तो एनटीसीए भी हमने देखा, हमने पहले भी इस पे एनटीसीए पे एक लेक्चर लिया हुआ है, बात की हुई है हमने। तो ये था आज का जो lecture, status of leopards in India. Rise हुआ है पॉपुलेशन में, ये आप ध्यान रखिएगा, सिक्सटी परसेंट का राइज है। मैक्सिमम कहाँ है, मध्य प्रदेश में, ये भी ध्यान रखिएगा। अब इससे रिलेटेड जो है मैं आपके लिए क्वेश्चन लेके आया हूँ, हमने फिर से स्टार्ट कर दिया है अपना क्वेश्चन ऑफ द डे। तो ये क्वेश्चन मैं आपके लिए फ्रेम करके लेके आया हूँ, तो आप में से इनका आंसर दीजिए। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। पहला क्या है, as per the latest reports on leopards there is a rise in their population with Karnataka having maximum number of leopards in India and their IUCN status of leopard is vulnerable. कौन सा ऑप्शन सही होगा आप ही बताइए, कमेंट साइड में जवाब दीजिए कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो मैं इसका आंसर नहीं दूंगा, जी हाँ, इसका आंसर मैं नहीं दूंगा। आप कमेंट थ्रेड में बताइए कि कौन सा सही होगा। इसका जो आंसर है वो हम अगले सेशन में मैं, मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो अब इस सेशन में इसका आंसर मैं आपको नहीं दूंगा। कमेंट थ्रेड में अपने आंसर पोस्ट कीजिए और अगला सेशन देखिए जिसमें इसका सही आंसर आएगा और फिर वहां से आप मैचअप कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलेंगे ऐसे ही किसी अगले एक्साइटिंग सेशन में। आज तो हमने Current Affairs का एक टॉपिक देखी है लेपर्ड से रिलेटेड, ऐसे ही बहुत सारे बेहतरीन Current Affairs के topics various on issues, economy, environment, energy, polity, governance, social issues, इन सब पे बात हम करते रहेंगे। Wonderful PT resources are waiting for you. Team लगातार आपके लिए मेहनत कर रही है। सेशन को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, बताएं आपको कैसा लगा, मोटिवेट करते रहिए खुद को भी और मुझको भी। इसी तरीके से हम और आप मिलकर इस गाड़ी को आगे बढ़ाते रहेंगे। चलिए, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्ते, जय हिंद।